दुनिया के पाँच बड़े देशों मतलब ब्राजील, रूस, भारत, चीन वद दक्षिन अफ्रिका के संगठन ब्रिक्स की शिखर बैठक आज यानि गुरुबार्नों से तमबर को होने जा रही है वर्चल तरीके से होने वाली इस बैठक के अध्यक्ष तब यह नरिंद्र मोधी करेंगे भारत इस साल ब्रिक्स का अध्यक्ष है शिकर समयलन में रूस के राष्ट्रपती ब्लादिमेर, पुतिन, दक्षिन अफ्रिका के राष्ट्रपती सिरिल, रामपोसा, ब्राजिल के राष्ट्रपती जायर, बॉल्सोनारो भी भाग लेंगे भारत ने बहु पक्षी व्यवस्था में सुधार, आतकवाद, विरोधी, कदम, सतक्विकास, लक्षे हासिल करने के लिए डिजिटल पध्योगीक उत्पकरणों का अस्तमाल करने लोगों के बीच परस पर संचार को बढ़ाने समित प्रात्मिक्ता वाले चार शेत्रों पर जोख दिया है इसके साथ ही नेता कोविड-19 महामारी के असर अन्य वैश्विक तथा शेत्री मुद्दों पर विचार साज़ा करेंगे बैठक में अफगानिस्तान गुद्दा भी चाय रहने की संभावना है बारत की कोशिश होगी की शिखर बैठक के बाद जारी होने वाले संयुक्त बयान में भी पार्किस्तान समर्थित आतंकी संगठन लश्करे ताइबा जैशे महमत के बारे में इस पश्ट तौर पर जिक्र हो विदेश मंत्राले की तरफ से पताया गया है कि ये दूसरा मौका है जब पियम मोदी ब्रिक्स शिखर बैठक की अध्यक्षिता करेंगे इसके पहले वर्ष 2016 में गोवा में ब्रिक्स शिखर बैठक हुई थी जिसकी अध्यक्षिता पियम मोदी ने की थी इस बार की बैठक के लिए भारत में चार विशेश मुद्दे प्राक्मिक ताके तौर पर लेने की पेशवर्ष की थी ये मुद्दे हैं सैयुक्त राष्ट्र, विश्व सासे संगठन जैसी बहुपक्षी विवस्थाओं में बदलाव आतंकवाद के खिलाफ ज्यादा कठोर कदम उठाना सैयुक्त राष्ट्र के तहें तय सहस्त्राव दील लक्षियों को हासल करने के लिए तक्नीक का इस्तमाल सदे सिदेशों की जनता के बीच मेल मिला आपको ज्यादा मौका देना बैठेक में कोरोना का मुद्दा भी उठेता पावर्ड बाइ आर्थ्रोस्क्रीनिक अ डेडिकेट सेंटर और आर्थ्रोस्कोपी और स्पोर्स इंजरिंस